अगर पृथ्वी पर 20 तीव्रता का भूकंप आया तब उसका क्या परिणाम होगा? What will happen if earth hits by 20 magnitude earthquake? दोस्तों, इतना तो आप सभी जानते ही होंगे कि धरती के किसी न किसी कोने में रोजाना भूकंप के झटके जरूर महसूस किए जाते हैं, पर जब बात ज्यादा तीव्रता वाले भूकंप की आती है तब वो हमें कभी-कभी देखने को मिलते हैं। अभी तक इस धरती पर साढ़े नौ तीव्रता का भूकंप आ चुका है, जो कि इतना विनाशक था कि उसने सैकड़ों लोगों की जान ले ली थी। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि अगर किसी दिन धरती पर 20 तीव्रता का भूकंप आ गया तब उसका क्या परिणाम होगा? अगर नहीं तो चलिए, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। इससे पहले कि हम 20 तीव्रता के भूकंप के परिणामों को जानें, हमारे लिए ये जान लेना बेहद जरूरी है कि आखिर धरती पर भूकंप आते कैसे हैं। वेल, भूकंप एक तरह का कंपन होता है जो धरती के क्रस्ट से होकर गुजरता है। वैसे तो भूकंप आने का कारण एक ज्वालामुखी विस्फोट और उल्का पिंड का गिरना हो सकता है, पर अमूमन धरती पर भूकंप टेक्टोनिक प्लेट्स के खिसकने से आते हैं। धरती के क्रस्ट को बनाने वाली ये टेक्टोनिक प्लेट्स आपस में टकराती हैं और एक दूसरे के ऊपर स्लाइड होती रहती हैं। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि जब ये प्लेट्स अलग-अलग दिशाओं में बढ़ती हैं, तब ये पृथ्वी के क्रस्ट में फॉल्ट लाइन नाम की एक चौड़ी दरार पैदा कर देती है। दोस्तों, इन प्लेट्स के एक साथ धक्का लगाने की वजह से ज्यादातर भूकंप फॉल्ट लाइन पर ही होता है, क्योंकि इन प्लेट से फ्रिक्शन पैदा होता है। शायद ये आप जानते हैं कि ज्यादा फ्रिक्शन होने की वजह से इन प्लेट्स का खिसकना बंद भी हो सकता है, पर अर्थ की पावर इन पर धक्का लगाती रहती है, जिस वजह से पावर एंड प्रेशर दोनों बढ़ जाता है। खैर, ऐसा ज्यादा समय तक नहीं होता, क्योंकि अचानक ज्यादा दबाव बढ़ने की वजह से फ्रिक्शन अपना काम करना बंद कर देता है, जिससे धरती पर कंपन यानी कि भूकंप देखने को मिलता है। अब जैसे कि मैं आप सभी को बता चुका हूं कि भूकंप फॉल्ट लाइन पर आता है, इसलिए इसकी तीव्रता भी फॉल्ट लाइन ही डिसाइड करती है। जी हां, जितनी बड़ी फॉल्ट लाइन होगी, भूकंप भी उतना ही तीव्रता के साथ आएगा। अब आप सभी सोच रहे होंगे कि आखिर भूकंप की तीव्रता का आंकलन कैसे किया जाता है। दरअसल ये रिचर स्केल की मदद से संभव हो पाता है, जिसे 1935 में चार्ल्स फ्रांसिस रिचर नाम के एक वैज्ञानिक द्वारा इन्वेंट किया गया था। रिचर एक लॉगरिथमिक स्केल है, जिसका सही काम भूकंप से निकलने वाली एनर्जी को नापना होता है। इस स्केल में मौजूद डिजिट्स के बीच 31.7 टाइम्स का अंतर होता है, यानी कि अगर भूकंप रिचर स्केल पर दो तीव्रता का है, तब इसकी तीव्रता एक के मुकाबले 31.7 गुना ज्यादा है। ऐसे करके ही भूकंप की तीव्रता नापी जाती है, जो हर एक डिजिट के साथ सैकड़ों गुना बढ़ती है। जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया था कि इस दुनिया के अब तक के सबसे खतरनाक भूकंप की तीव्रता लगभग साढ़े नौ थी, जो कि साल 1960 में आया था। इस भूकंप का नाम वेल्डिविया भूकंप था, जिसमें न सिर्फ करोड़ों रुपए की संपत्ति नष्ट हुई थी, बल्कि सैकड़ों लोग भी मारे गए थे।
भले ही मरने वाले लोगों की संख्या कम क्यों ना हो, पर जिस पैमाने पर यह भूकंप आया था, उसने चिले के इस एरिया में तबाही ला दी थी, जैसे लाखों लोगों के घर तबाह हो गए थे। ये सब जान लेने के बाद आप इस बात का अंदाजा तो लगा ही सकते हैं कि अगर गलती से भी धरती पर 20 तीव्रता का भूकंप आ गया, तब शायद उसके परिणाम विनाशकारी होंगे। हालाँकि ये बात भी सच है कि 20 की तीव्रता वाले भूकंप के आने की संभावना धरती पर बहुत ही ज्यादा कम है, क्योंकि टेक्टोनिक प्लेट्स के खिसकने से जो फॉल्ट लाइन बनती है, उसका 20 की तीव्रता के हिसाब से बनना हमारी धरती पर बनना लगभग असंभव है। इस बात को समझने के लिए आपको ये जान लेना चाहिए कि अगर धरती पर साढ़े दस तीव्रता का भूकंप भी आता है, तब उसे धरती पर करीब अस्सी हजार किलोमीटर लंबी फॉल्ट लाइन चाहिए। पर क्योंकि धरती का सर्कमफ्रेंस ही केवल चालीस हजार पचहत्तर किलोमीटर है, इसलिए टेक्टोनिक प्लेट्स के खिसकने से बीस तो क्या धरती पर साढ़े दस की तीव्रता का भूकंप भी नहीं आ सकता। अब सवाल यह है कि क्या ऐसा भूकंप कभी नहीं आ सकता? वेल, बिल्कुल आ सकता है, पर इसके आने का कारण दूसरा होगा, और वो कारण है अंतरिक्ष से आने वाला बड़ा सा उल्का पिंड। जी हाँ, एक उल्का पिंड की शक्ति का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि आज से करोड़ों साल पहले जब डायनासोर पृथ्वी पर विलुप्त हुए थे, तब उनकी विलुप्ति का कारण एक एस्ट्रॉइड ही था, जिसका नाम चिक्सुलुब एस्ट्रॉइड था। यह एस्ट्रॉइड जैसे ही धरती से टकराया था, तब हमारी धरती पूरी तरह से हिल गई थी और डायनासोर्स भी घबरा गए थे। हालाँकि इस हलचल के बाद किसी भी डायनासोर के पास बचने का स्थान शेष नहीं बचा था, जिस वजह से कुछ ही दिनों में इस दुनिया के सभी डायनासोर्स मर गए थे और धरती पर मौजूद सभी पेड़ पौधे भी नष्ट हो गए थे। इसी तरह अगर कोई बड़ा सा एस्ट्रॉइड धरती से टकराता है, तब उसका सबसे पहला इंपैक्ट धरती के क्रस्ट पर होगा, जिससे धरती पूरी तरह से हिल जाएगी। इस टक्कर से इतना खतरनाक भूकंप आएगा कि आपने उसकी कभी कल्पना भी नहीं की होगी। इस भूकंप की वजह से धरती पर मौजूद लगभग सभी ज्वालामुखी सक्रिय हो जाएँगे और समय के साथ ही उनमें विस्फोट होना शुरू हो जाएगा, जो कि भयंकर लावा को जन्म देगा, जो तेजी के साथ साथ हर तरफ फैल जाएगा। इतना ही नहीं, इस भूकंप से समुद्रों में सुनामी लहरें उठने लगेंगी और देखते ही देखते ये विकराल रूप लेकर शहर के शहर डुबा लेंगी, जिससे लाखों लोगों की कुछ ही समय में मौत हो जाएगी। इस सब के बाद धरती पर और भी खतरनाक भूकंप आना शुरू होंगे, जिससे धरती में बहुत सी जगह बड़ी बड़ी दरारें आ जाएँगी। अगर किसी भूकंप को धरती को तबाह करना है, तब उसे धरती की ग्रेविटेशनल बाइंडिंग एनर्जी को ओवरकम करना होगा। ग्रेविटेशनल बाइंडिंग एनर्जी की बात करें तो ये मिनिमम वैल्यू को डिस्क्राइब करती है, जितनी ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में एक स्फेरिकल और यूनिफॉर्म ऑब्जेक्ट को एक साथ जोड़े रखने के लिए आवश्यक होती है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि अगर धरती पर 20 तीव्रता का भूकंप आता है, तब ये इतनी एनर्जी जनरेट करेगा कि वो एनर्जी धरती की ग्रेविटेशनल बाइंडिंग एनर्जी को भी ओवरकम कर जाएगी, वो भी बहुत ही आराम से। अब क्योंकि एक 20 की तीव्रता का भूकंप धरती की ग्रेविटेशनल बाइंडिंग एनर्जी को ओवरकम कर सकता है, तब इसे धरती का तबाह होना लगभग निश्चित ही है, जिससे हम चाहकर भी नहीं बच सकते।
खैर, एक रास्ता है जिसकी मदद से हम किसी उल्कापिंड से होने वाले इस विनाश को रोक सकते हैं, और वो है टेक्नोलॉजी। जी हाँ, उन्नत टेक्नोलॉजी से युक्त टेलीस्कोप बनाकर हम धरती की तरफ आ रहे बड़े बड़े एस्ट्रॉइड्स को दूर से ही डिटेक्ट कर सकते हैं, जिससे हमारे पास खुद को सुरक्षित करने का मौका जरूर होगा। दोस्तों, फिलहाल तो ऐसी कोई तकनीक नहीं है जिससे किसी बड़े उल्कापिंड को धरती से टकराने से रोका जा सके, पर नासा और दुनिया की कई अन्य बड़ी स्पेस एजेंसीज ऐसी तकनीक ईजाद करने में लगे हुए हैं जिससे उल्कापिंड को धरती से टकराने से रोका जा सकता है। इस वक्त वैज्ञानिकों के सामने ग्रेविटी ट्रैक्टर एक सबसे बेहतर विकल्प बनकर सामने आया है, जो कि धरती की तरफ आ रहे किसी बड़े एस्ट्रॉइड को डिफ्लेक्ट करने में मददगार साबित हो सकता है। यह ट्रैक्टर अंतरिक्ष में एस्ट्रॉइड के करीब जाकर अपनी ग्रेविटी से उसको अपनी तरफ खींचेगा, जिससे वो अपने पाथ से हल्का सा डिफ्लेक्ट हो जाएगा और ये हल्का सा डिफ्लेक्शन इसे धरती के करीब से निकाल देगा, जिससे हमारी धरती सुरक्षित हो जाएगी और हमें 20 की तीव्रता के भूकंप का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसके अलावा अगर इसकी आर्टिफिशियल ग्रेविटी एस्ट्रॉइड को अपनी तरफ नहीं खींचती, तब वैज्ञानिकों ने इसके लिए एक दूसरा विकल्प भी सोचा है, जिसमें वो इस ग्रेविटी ट्रैक्टर को उसी एस्ट्रॉइड से टकरा देंगे, जिससे वो अपने रास्ते से हल्का सा भटक जाएगा और हमारी धरती बच जाएगी। भले ही एस्ट्रॉइड्स के पाथ को मोड़ने की तकनीक इस वक्त हमारे पास नहीं है, पर आपको इसे जरा भी डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वैज्ञानिकों के अनुसार फिलहाल ऐसा कोई घातक एस्ट्रॉइड धरती की तरफ नहीं आ रहा है जो धरती पर 20 की तीव्रता का भूकंप लाकर उसका विनाश कर सके। इसलिए आप आराम से अपनी लाइफ में एंजॉय कीजिए और Ansuni Kahaniyan की ज्ञानवर्धक वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो दोस्तों, ये थी हमारी एक और इंटरेस्टिंग वीडियो। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। धन्यवाद।